Hello class twelfth students, inverse trigonometric function के सेकेंड एक्सरसाइज के फोर्थ क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन है कि write the following in simplest form, मतलब इस चीज़ को हमें सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है। ठीक है, तो टेन इनवर्स रूट के अंदर वन माइनस कॉस एक्स है, वन प्लस कॉस एक्स है, काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। ठीक है, देखिएगा कैसे करेंगे। क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, सोल्यूशन। तो हमारे पास क्वेश्चन क्या है, tan inverse, tan inverse root के अंदर one minus cos x one plus cos x. जैसे ही आपको वन माइनस कॉस एक्स और वन प्लस कॉस एक्स दिखे तुरंत ललच जाइए, मतलब आपके अंदर तुरंत लालच आना चाहिए, क्योंकि आप लोगों ने वन माइनस कॉस एक्स का एक फॉर्मूला पढ़ा होगा क्लास इलेवेंथ में, ये इक्वल होता है two sine square x by two के, और वन प्लस कॉस एक्स का आपने पढ़ा होगा फॉर्मूला, ये इक्वल होता है two cos square x by two के। ठीक है, मतलब जैसे ही आपको वन माइनस कॉस एक्स और वन प्लस कॉस एक्स दिखे तुरंत आपके दिमाग में ये वाला फॉर्मूला जरूर आना चाहिए। ठीक है, तो ये जाएगा टेन इनवर्स रूट के अंदर, देखिएगा ध्यान से, इस वन माइनस कॉस एक्स के जगह मैं ये लिख रहा हूँ, ठीक, two sine square x by two divided by इस वन प्लस कॉस एक्स की जगह मैं ये लिख रहा हूँ two cos square x by two, two cos square x by two bracket close. Two से टू कैंसिल हो जाएगा, अंदर बचेगा sine square x by two cos square x by two, तो साइन बाई कॉस तो टेन होता है, तो ये जाएगा टेन इनवर्स रूट के अंदर tan square x by two. सही बात है कि नहीं? टू से टू तो गया, sine square by cos square tan square होगा, और ये एक्स बाई टू है तो एक्स बाई टू ही रहेगा। रूट के अंदर tan square x by two आ गया है, तो रूट क्या करेगा, एक को बाहर निकाल देगा, तो जाएगा tan inverse tan x by two. फिर क्या होगा, ये टेन इनवर्स से टेन कैंसिल हो जाएगा, तो हमें मिलेगा क्या, सिंपली एक्स बाई टू। और ये जो हमारा आंसर आया है वो हंड्रेड परसेंट सही है। ठीक है, यही करना था, सिंप्लीफाई करना था, सिंप्लीफाई हो चुका है। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। अगला वीडियो जरूर देखिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।